राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधों संसकार की बादे चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज मैं अपनी वीडियो में आपको अनन्द चतुर्दशी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ बंधों अनन्द चतुर्दशी भादो मास के शुकल पक्ष की चतुर्दशी तिथी को मनाई जाती है इस दिन भगवान विश्णु की विशेश रूप से पूजा अरादना की जाती है जो मनुष्य भी अनन्द चतुर्दशी का व्रत करते हैं और व्रत कथा को सुनते हैं भगवान विश्णु उनके सभी मनोरत शिक्र अतिशिक्र पूरन करतेते हैं बंधों पूरन विश्वास सची शद्धा के साथ ही अनंत चतुदशी का व्रत करें और कथा सुनें। बंधों यदि आपने यूटीब चैनल संसकार की बातें अब तक सबस्क्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ता कि आपको हमारी आने सबी वीडियो की जानकारी सब से पहले हो सके बंधों कथा को पूरी सुनें। सुनने के बाद कथा का पूरन फल प्राप्त करने के लिए कॉमेंट बोक्स में राधे राधे अवश्चे लिखें। बोलो विश्णु भगवान की जय हो। प्राचीन काल में सुमन्त नाम का एक नेक तपस्वी ब्रहामन था। उसकी पत्नी का नाम दिक्षा था। उसकी एक परमसंदरी, धरमपरायन तथा जोतिर्मई कन्या थी जिसका नाम सुशीला था। सुशीला जब बड़ी हुई तो उसकी माता दिक्षा की मृत्यु हो के बाद सुमंत ने करकशा नाम की इस्तरी से दूसरा विवाहा कर लिया। विदाई में कुछ देने की बात पर करकशा ने दामाद को कुछ इंटे और पत्थरों के टुकडे बांद कर दे दिये। कॉडिन नरिशी दुखी हो अपनी पत्नी को लेकर अपने आश्रम की ओर चल दिये। प्रन्तु रास्ते में ही रात हो गई वे नदी पर संध्या करने लगे। सुशीला ने देखा वहाँ पर बहुत सी इस्त्रियां सुन्दर वस्त धारन कर किसी देवता की पूजा कर रही थी। सुशीला के पूछने पर उन्होंने विधी पुर्वक अनंत व्रत की महता बताई। सुशीला ने वही उस व्रत का अनुष्ठान किया और चोधे गांठों वाला डोरा हाथों में बांध कर रिशी कोडिन्या के पास आ गई। सुशीला ने अनंत भगवान का डोरा चलाने की बात कही। इसके बाद पस्चाताप करते हुए रिशी कोडिन्या अनंत डोरे की प्राप्ति के लिवन में चले गई। वन में कई दिनों तक भटकते भटकते निराश होकर एक दिन भूमी पर गिर पड़े। तब अनंत भगवान प्रगट होकर बोले। तुमने मेरा तिरसकार किया था। उसी से तुमें इतना कष्ट भोगना पड़ा। तुम दुखी हुए अब तुमने पस्चाताप किया है। मैं तुम से प्रसन हूँ। अब तुम घर जाकर दिधी पुरवग अनंत ब्रत करो। चोधें वर्ष प्रयंत व्रत करने से तुम्हारा दुखदूर हो जाएगा। तुम धन धन्य से संपन हो जाओगे। कोडिन्या ने वैसा ही किया और उन्हें सारे कलेशों से मुक्ति मिल गए। शीक्रिष्ण की आग्या से युधिष्टा ने भी अनंत भगवान का व्रत क जिस चे प्रभाव से पांडव महा भारत के युद में विजय हुए और चिरकाल तक राज्य करते रहे। एक अन्यवरत क था। एक बार महारा युधिष्टा ने राज स्वेयक किया। उस समय यग्य मंडप का निर्मान सुन्दर तो था ही अद्भुत भी था। वह यग्य मंडप इतना मरोरम था कि जल वा थल की भिंता प्रतीत ही नहीं होती थी। जल में स्थल तथा स्थल में जल की भांती प्रतीत होती थी। बहुत साबधानी करने पर भी बहुत से व्यक्ति उस अद्भुत मंडप में धोखा खा चुके थी। एक बार कहीं से टहलते टहलते दुरियोधन भी उस यग्यमंडप में आ गया और एक तलाप को स्थल समझ कर उसमें गिर गया। दुरॉपति ने यह देखकर अंधों की संदान अंधी कहकर उनका उपहास किया। इस से दुरियोधन चिड़ गया। यह बात उसके रिदे में बान के समान लगी। उसके मन में द्वेश उत्पन हो गया और उसने पान्वों से बदला लेने की ठान ली। उसके मस्तिष में उस अपमान का बदला लेने के लिए विचार उपजने लगे। उसने बदला लेने के लिए पांडवों को धूत क्रिडा में हरा कर उस अपमान का बदला लेने की सोची उसने पांडवों को जुए में प्राजित कर दिया प्राजित होने पर प्रतिज्या अनुसार पांडवों को बारहें वर्ष के लिए बनवास भोगना पड़ा वन में र हे युदिष्टर तुम बिधी पुर्वक अनंत भगवान का व्रत करो इससे तुम्हारा सारा संकर दूर हो जाएगा और तुम्हारा खोया हुआ राजे उन्हें प्राप्त हो जाएगा इसलिए बंधों अनंत भगवान का व्रत करने से निश्य के सभी दुख दूर हो जाते ह अनन्त भगवान की पूजा करें और अनन्त सुक्की प्राप्ति करें बोलो अनन्त भगवान कीजे विश्नु भगवान कीजे राधे राधे जै श्री कृष्णा बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेर अवश्य करना धन्यव खराधे झाल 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 झाल